उत्तर प्रदेश में जब से सत्ता परिवर्तन हुआ और योगी आदित्यनाथ सीएम बन गए, वहां की कानून व्यवस्था चर्चा में रहती है, क्योंकि अब किसी भी मामले में जल्द एक्शन देखने को मिलता है। योगी सरकार से पहले आम जनता भी बदमाशों की दबंगई से परेशान हो चुकी थी, लेकिन जैसे ही बीजेपी की सरकार आई और योगी आदित्यनाथ ने यूपी की कमान संभाली, लोगों के चेहरे पे एक अलग ही खुशी देखने को मिल रही है, क्योंकि यूपी में जब से सीएम योगी ने सत्ता संभाल ली है तब से ही एक्शन हो रहा है। इतना ही नहीं, बीच-बीच में सीएम योगी बैठक कर अधिकारियों को कड़ी फटकार भी लगाते हैं और सीएम योगी के आदेश और फटकार का ही नतीजा है कि यूपी पुलिस भी अब एक्शन मोड में रहती है और लगातार अपराधियों पर कार्रवाई की जाती है। वहीं यूपी में encounter चर्चा का विषय बन जाता है। नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV uttar pradesh और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। इस खास प्रोग्राम पर्दाफाश में आपका स्वागत है। पर्दाफाश में बात होगी Agra में हुए encounter की, बताएंगे आखिर क्यों और कैसे पुलिस ने लिया तगड़ा एक्शन। तो चलिए शुरुआत करते हैं। एक्शन में योगी सरकार की पुलिस, गलती करने पर सिखा दिया सबक। मंदिर लूटकांड में शामिल था पूरा गैंग, encounter में पुलिस ने तीन को दबोचा। यूपी पुलिस इन दिनों लगातार हो रही encounter को लेकर चर्चा में है। अपराधियों को घेर कर उनको दबोचने का काम कर रही है। वहीं Agra पुलिस ने encounter में बदमाशों को सबक सिखाया है। दरअसल Agra में Rajamundi railway station के पास स्थित आर्य समाज मंदिर में दिन दहाड़े डकैती पड़ी थी। घटना में चार नहीं पांच बदमाश शामिल थे। वारदात के बाद इसका खुलासा पुलिस ने किया है। तीन बदमाश मुठभेड़ में पकड़े गए, एक के पैर में गोली लगी। बदमाशों के कब्जे से लूट का जो ज्यादातर सामान है वो बरामद हुआ है, लेकिन दो बदमाश अभी भी फरार हैं, उनकी तलाश जारी है। घटना सोलह जनवरी की दोपहर आर्य समाज मंदिर में घटी, जहां चार बदमाश मंदिर में आए थे। शादी के लिए क्या-क्या सामान चाहिए यह पूछने के बहाने मंदिर के अंदर घुस गए। उसके बाद पुजारी सोम शास्त्री की पत्नी श्रद्धा दीक्षित को बंधक बना लिया और लूटपाट की घटना को अंजाम दिया। इतना ही नहीं, बदमाशों ने सेविका राधा को कमरे में बंद कर दिया ताकि किसी तरीके की कोई दिक्कत ना हो। डीसीपी सिटी सूरज कुमार राय ने बताया कि घटना के खुलासे के लिए सिटी एसओजी और सर्विलांस टीम को लगाया गया। लोहा मंडी पुलिस के साथ मिलकर टीमों ने सौ से अधिक सीसीटीवी कैमरे खंगाले। बदमाश उसमें पैदल जाते हुए दिखाई दिए।
कैमरों की मदद से पुलिस बिचपुरी मार्ग के पास गांव मगटई तक पहुंची, जिसके बाद छानबीन में पता चला कि सोनू शर्मा नाम के बदमाश ने यहां प्लॉट ले रखा है और उसमें बकायदा एक कमरा भी बना हुआ है। सोनू शर्मा गढ़ी भदौरिया के पास किराए पर रहता है, लेकिन हाथरस का निवासी है। छानबीन में कई और सुराग मिले, जिसके बाद पुलिस बदमाशों तक पहुंची। पुलिस ने मुठभेड़ में तीन बदमाशों को पकड़ा। इस दौरान एक बदमाश के पैर में गोली लग गई। जख्मी बदमाश ने अपना नाम सलमान बताया। वह सादाबाद हाथरस का निवासी है। वह घटना का मास्टरमाइंड निकला। सोनू शर्मा ने मंदिर में रेकी की थी, उसको यह जानकारी सलमान को दी थी। सलमान पहले Agra आया था, बाद में उसने फोन करके अपने तीन साथियों को बुला लिया। सोनू ने रेकी के बाद सलमान को बताया था कि मौके से लाखों के जेवरात मिलेंगे। आर्य समाज मंदिर में ज्यादातर लव मैरिज करने वाले जोड़े आते हैं, अच्छा पैसा देते हैं। पुजारी की पत्नी के पास लाखों का सोना भी है। वह खुद ही कई तोले सोना पहनकर घूमती रहती है। इसी सूचना के बाद सलमान ने गैंग के सदस्यों को बुला लिया। मामले में सलमान, सोनू शर्मा और अनिल कुमार को पकड़ा गया है। इनके कब्जे से लूट का जो ज्यादातर सामान था वो भी बरामद हो गया है। घटना में पांच बदमाश शामिल थे, जिसके बाद पुलिस ने इसी आधार पर मुकदमे में डकैती की जो धारा होती है वो बढ़ाती है। इसे एक दिन पहले ही Agra पुलिस ने encounter किया है। Agra पुलिस लगातार बदमाशों के लिए काल बन रही है। एक के बाद एक encounter की खबर सामने आ रही है। Agra के हरी पर्वत क्षेत्र में बदमाशों के साथ मुठभेड़ हुई। कहा जा रहा है कि थाना हरी पर्वत क्षेत्र से बदमाश निकलकर जा रहे थे, जिसकी सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और उन्हें रोकने की कोशिश की गई, लेकिन तभी बदमाशों ने पुलिस पर ही फायरिंग शुरू कर दी, जिसके बाद पुलिस की जवाबी कार्रवाई में एक बदमाश के पैर में गोली लगी और एक बदमाश को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। जानकारी के अनुसार मोबाइल लूट के मामले में अभियुक्त फरार चल रहे थे। फिलहाल दोनों बदमाशों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। बदमाश राह चलते लोगों से मोबाइल लूट की घटना को अंजाम देते थे। बता दें कि हाल ही में बदमाशों ने मोबाइल लूट की घटना को अंजाम दिया था। तभी से पुलिस बदमाशों की तलाश में लगी हुई थी। पुलिस को सूचना मिली कि बदमाश थाना क्षेत्र के ट्रांसपोर्ट नगर से होकर गुजर रहे हैं। इसी सूचना पर पुलिस ने बदमाशों की घेराबंदी शुरू कर दी और खुद को घिरता देख बदमाशों ने पुलिस पर ही फायर कर दिया, जिसके बाद पुलिस की जवाबी कार्रवाई में एक बदमाश घायल हो गया, जिसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती भी कराना पड़ा। वहीं Agra के थाना हरिपर्वत पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई। बदमाश लूट के मोबाइल को बेचने के लिए निकले थे। पुलिस को सूचना मिली तो पुलिस ने बदमाशों की घेराबंदी की और हाल ही में बदमाशों ने मोबाइल लूट की घटना को अंजाम दिया। बदमाशों ने सैमसंग का मोबाइल लूटा था, जो मुठभेड़ के दौरान बदमाशों के पास से बरामद भी हुआ है। साथ ही अवैध हथियार, जिंदा कारतूस भी बरामद हुए हैं।
घायल बदमाश को अस्पताल में भर्ती कराया गया। इस मामले पर डीसीपी सिटी सूरज राय ने बताया कि थाना हरी पर्वत पुलिस की बदमाशों के साथ मुठभेड़ हुई। इसमें दो बदमाश को गिरफ्तार किया गया है। एक बदमाश के पैर में गोली लगी, जिसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। बदमाशों के कब्जे से अवैध हथियार, जिंदा कारतूस बरामद हुए हैं। साथ ही लूट में लूटा गया मोबाइल भी बरामद हुआ है। इन बदमाशों ने मोबाइल लूट की घटना से इलाके में दहशत का माहौल बना दिया था, जिसकी शिकायत के बाद पुलिस ने यह कड़ी कार्रवाई की है। बता दें कि यूपी के अलग अलग जिलों में पुलिस का एक्शन देखने को मिल रहा है, जिसके बाद से अपराधियों और बदमाशों में हड़कंप मचा हुआ है। एक दिन पहले ही मैनपुरी की पुलिस ने encounter कर चार बदमाशों को दबोचा है। करीब 20 दिन पहले मैनपुरी के कुरावली क्षेत्र में ज्वेलर पिता पुत्र के साथ लूट की घटना को अंजाम देने वाले चार बदमाशों को पुलिस ने मुठभेड़ के बाद गिरफ्तार कर लिया। एक बदमाश के पैर में गोली लगने से वो घायल हुआ। घायल बदमाश हाथरस का ही निवासी बताया गया, जबकि उसके अन्य तीनों साथी एटा के रहने वाले। कस्बा कुरावली के मोहल्ला फर्दखाना निवासी सत्येंद्र कुमार बिछुआ बाजार में दुकान पर सराफा कारोबार करते हैं। चार जनवरी को शाम वे दुकान बंद कर अपने पुत्र अमित के साथ बाइक से वापस लौट रहे थे। तभी जीटी रोड पर दो बाइकों पर सवार चार बदमाशों ने तमंचे के बल पर उनका नकदी और जेवर से भरा बैग लूट लिया था, जिसके बाद घटना की प्राथमिकी थाना कुरावली में दर्ज कराई गई थी। वहीं एसपी विनोद कुमार ने घटना का पर्दाफाश करने के लिए कुरावली पुलिस के अलावा स्क्वाड और सर्विलांस टीम को लगाया था। पुलिस की टीमें बदमाशों की तलाश में जुटी हुई थी। मध्य रात्रि पुलिस ने कुरावली लखौरा मार्ग पर चेकिंग अभियान शुरू की। इस दौरान दो बाइकों से जा रहे चार बदमाशों को रोकने का इशारा किया गया तो वे पुलिस पर ही फायरिंग करने लगे। वहीं पुलिस ने जवाबी फायरिंग की, जिसमें एक बदमाश के पैर में गोली लगी और वो घायल हो गया। फिर पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद अन्य तीन बदमाश भी पुलिस के गिरफ्त में आ गए। घायल बदमाश ने अपना नाम प्रदीप निवासी गांव विधिपुर हाथरस बताया। पकड़े गए अन्य तीनों बदमाश ने अपना नाम हर्षित, रॉकी और श्याम तिवारी बताया, जो एटा के रहने वाले हैं। पकड़े गए बदमाशों ने स्वीकार किया कि उन्होंने ही सराफा कारोबारी पिता पुत्र के साथ लूट की घटना को अंजाम दिया था। एसपी विनोद कुमार ने बताया कि पकड़े गए बदमाशों का लंबा आपराधिक इतिहास है। सभी बदमाश शातिर अपराधी हैं। इनके तरफ से अलग अलग जिलों में कई आपराधिक घटनाओं को अंजाम दिया जा चुका है। बता दें कि यूपी के बदमाशों में अब पुलिस encounter का खौफ भी देखने को मिल रहा है। तभी तो अगर एक बदमाश को गोली लगती है तो दूसरा सरेंडर कर देता है। खबर सहारनपुर से सामने आई, जहां लुटेरों ने पुलिस की मुठभेड़ में एक बदमाश को गोली लगी। पुलिस के अनुसार जब बाइक मोड़कर दोनों भाग रहे थे तभी उनकी बाइक फिसल गई। पुलिस ने भागकर उन्हें पकड़ने की कोशिश की। उसके बाद पुलिस को पास आता देख जो पीछे बैठा बदमाश था उसने पुलिस पर ही फायरिंग शुरू कर दी। इसके बाद पुलिस ने भी काउंटर फायरिंग की, जिसमें एक बदमाश को गोली लग गई, जबकि दूसरे ने encounter के डर से पुलिस के सामने खुद को सरेंडर कर दिया। वहीं पुलिस की पूछताछ में बदमाशों ने बताया कि वह मेहनत मजदूरी करते हैं, अनपढ़ हैं, मजदूरी करके शौक पूरे नहीं हो पाते, इसलिए राहगीरों से लूटपाट करते हैं, बाइक भी लूटते हैं। कुछ दिन पहले ही लूट की घटना को अंजाम दिया था और विरोध करने पर पेट में चाकू भी मार दिया था। इस तरह से बदमाशों ने पुलिस के सामने अपना गुनाह कबूल कर लिया, जिसके बाद आगे की कार्रवाई की गई। तो लगातार यूपी से encounter की खबर सामने आ रही है, जिसके बाद से अपराधी छिपने की जगह खोज रहे हैं। पर्दाफाश में फिलहाल के लिए इतना ही। आप अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहिए Capital TV uttar pradesh। नमस्कार।